हेलो इवरीवन इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे solubility के बारे में और इस से related name से क्यों भी डिसकस करेंगे और इस से related numerical से भी आते हैं तो वो भी हम डिसकस करेंगे तो चलिए श्टार्ट करते हैं solubility अब solubility क्या है उसको समझने के लिए मैं आपको एक एक्जामपल से समझाओंगा माल लेते हैं कि एक गलास पानी में 100 ग्राम वाटर है हैना 100 ग्राम क्या है वाटर है और इस 100 ग्राम वाटर में imagine करिए कि आपने एक चमच चीनी डाला तो यह पूरी तरह से घूल गया आप द पूरी तरह से घूल गया लेकिन अगर आप चार चमच चीनी डालते हैं तो चार चमच चीनी में क्या हुआ कि यह एक चमच चीनी जो है इसमें नहीं घूल पा रहा है एक चमच चीनी है वह बचा जा रहा है इसमें बच जा रहा है इसका मतलब यह हुआ कि इसमें जो तीन ह चमच चीनी बचा जा रहा था अगर आप पांच चमच भी चीनी डालेंगे तो दो चमच चीनी बचा रहा जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि आप तीन चमच जो ठीनी जा रहे हैं सुगर डाले हैं वो तीन चमच चीनी आप मैक्सिमम डाल रहे थे जो मैक्सिमम एमाउंट ले तो उसमें दो चमच चीनी बच रहा था इसका मतलब यह हुआ कि आप उस 100 ग्राम वाटर में आप मैक्सिमम तीन ही चमच चीनी डाल सकते हैं जो कि यो पूरी तरह से कम्प्रीटली डिजॉल्व हो जाएगा इसका मतलब यह हुआ कि यह तीन चमच उस 100 ग्राम वाटर का सॉलीबिलिटी है मतलब यह समझ में आता है कि वह मैक्सिमम अमांट ऑफ सॉल्वेंट विच कें डिजॉल्व इन गिवेंट अमांट ऑफ सॉल्वेंट अट फिक्स टेंप सॉल्व की 100 ग्रामट वाटर में मैक्सिमम 36 ग्राम ही आप नमक डल सकते हैं सॉल्ट डाल सकते हैं जोकि यो पूरी तरह combreet地 headache adjust हो जाएगा अगर आप 40 ग्रामट चीनी जी सौरी claud लिखंगा आप नमक डालेंगा तो उसमें 36 ग्राम ही डिजॉल्व हो जाई डिजॉल्व हो रह जाएगा मैं फिर से बता रहा हूं हंडर 8 गिश्क्रवार तर्में है ना हंडर 8 गराम ओटर में मैक्सिमम 36 गराम ही नमक यानि स्ट यह डिजॉल हो पाएगा अगर आप 40 गराम आप नमक डालेंे तो 36 ग्राम उसमें से डिजॉल्व हो जाएगा बाकि इसमें 4 ग्राम जो है नमक इसमें सैटल हो रहे जाएगा वो घूलेगा नहीं है ना तो solubility इसका क्या होगा 100 ग्राम वाटर में salt का solubility 36 ही ग्राम होगा क्योंकि maximum जो नमक salt है 100 ग्राम में वो 36 ग्राम डिजॉल्व हो पाया था यानि maximum यहीं डेफिनिशन में आप देख सकते हैं maximum amount of solute which can dissolve in a given amount of solvent यानि given amount of solvent मतलब 100 gram of water में 100 gram solvent में जितना maximum आप solute dissolve कर पाते हैं वही maximum amount of solute उसकी solubility कहलाएगा यह आपको समझ में आ गया होगा अब देखते हैं इसके example से अब यहाँ पर एक्जामपल है 36 gram of any seal can be dissolve in a 100 gram of water at a 25 degree से याप यह भी देख सकते हैं कि रूम temperature पर हैं यानि कोई fix temperature पर ऐसा होता है यानि यह सही है यह actual यहाँ पर experimental है कि आप मातर 36 gram ही नमक आप 100 gram water में पूरी तरह से completely dissolve करने के लिए डाल सकते हैं अगर आप इसमें 40 gram भी डालते हैं चीनी सुरी नमक तो चार gram उसमें बचा रह जाएगा ठीक है यह चीज है आपका यानि थर्टिस ग्रस यानि यहाँ पर लिखा हुआ है therefore solubility of any seal in water 36 gram at a 25 degree सी यानि इसका मतलब यह हुआ कि 36 gram ही आप maximum dissolve कर सकते हैं 100 gram में इसका मतलब 36 gram उसका solubility कहलाएगा यह समझ में आ गया होगा आपको आप formula समझते है formula of solubility यहां से numerical आएंगे बहुत ही सिंपल है solubility का formula होगा उपर में amount of solute लीजिए नीचे amount of solvent लीजिए into 100 कर दीजिए हैना तो ध्यान से उपर में amount of solute नीचे amount of solvent होगा ना कि solution होगा concentration में नीचे solution से divide होता है बट solubility में नीचे solvent के amount से या solvent के mass से divide होता है आप mass से भी related formula देख सकते हैं यहां पे mass of solute divided by mass of solvent into 100 अब इससे related numericals बना लेते हैं लेकिन यह दो चीजिए आप धियान रखेंगे इन्युवर्सल सॉल्वेंट कहा जाता है वाटर को और टिंक्चर अफ आयोडीन कहा जाता है आयोडीन प्लस एल्जोः के mixture को यहां पर आयोडीन यहां पर Collute है आयोडीन यहां-प 然後 सॉल्वेंट है क्यों क्यों क्योंकि इसमें इसमें आयोडी में जादा मातरी को अब यहां पर देख लेते हैं नियुम्रिकल्स चोटा सा एक नियुम्रिकल्स है जो भी वो डिसकस कर लेते हैं एट टुंटी फाइव डिग्री सी टेंपरेचर नाइन ग्राम एने सियल इज डिजॉल्व थर्टी फाइव ग्राम ऑफ एन एन थिरी ऑफ सैचुरेटेड सोल सलेशन न итूंटी के सलेशन वे हैं ना तो यहां प्रदिशान से देखेगे की ठर्टी फाइब ग्राम क्या दिया हुआ है वह मां यह मास ओफ सलीशन दिया हुआ है मतलब • यह इन एनो 3 की सॉलिशन का उसमें से 9 ग्राम क्या है एने ए सील है है ना उसी 35 ग्राम में से 9 ग्राम क्या है एने सील है तो बताइए इसमें मास आफ सॉल्वेंट कितना होगा आपका मास आफ सॉल्वेंट यहां पे 9 ग्राम है है ना मास आफ सॉलिशन 35 ग्राम है तो इसलिए क्या हो प्लस व्यूट होता है तो आभी आप बताईए कि स्विसन का मास 35 है इक्वल का साइन सॉल्वेंट को नहीं पता एक्स है प्लस सॉल्यूट दिया है 9 ग्राम तो एक्स निकालेंगे तो 9 इधर आके घट जाएगा यहींगि 26 आपको निकल जाएगा क्या 26 ग्राम आपका निकल मास आप सॉल्वेंट मास आफ्सों क्यों निक对काले क्यूंकि सब्सिघ डिवाइड होता है और मास उप सॉल्वेंट उपर रहता है तो आप देख सकते हैं और संता था नीचे मौस आप सॉल्वेंट इंटिवाइड करेंगे इंटू हंडेड कर लेंगे आंसर आज आएगा अब यह इस तरह के नियुमरिकल्स आपको पता चल गया होगा कि किस तरह के नियुमरिकल्स पूछे जाते हैं अब यह क्यों डिसकास करते हैं एंस्ट एंसे क्यों देखे सअलिपलीटी इज़व एंसलीटी कि इस अमौन्ट आफ शॉल्यूट डिजॉली इन मतलब सल्विटी है अमौन्ट आफ साल्यूट डिजॉल्व इन कितना कितने ग्राम और सब्स मैक्सिमम अमॉंट ऑफ सॉल्यूट जो डिजॉल्व होगा वही सॉल्यूबिलिटी कह लाएगा तो यह होप कि आपको समझ में होगा सकेंड नमर आंसर होगा 100 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट नेक्स्ट पे चलते हैं एने से लिज डिजॉल्व डी इन वाटर दा निगेटिव कि मिलाते हैं लाइच ँभो होता है तो यह एक्षिली में एने सी लएक को सलूसन के केसमें आयो नाइज होगा तो यह मैनस में टूटेगा दुसरा अब यह पूछ रहा है कि वाटर मॉलिक्स के दिज आयानस जो एच मैनस है हैना वाटर ब्रेक himself होगा था है जॉकás मैनस मे यहाँ पे क्या है OH- है तो NACL में NA plus था है ना तो NA plus था water molecules में negative ions minus था तो यह minus negative NACL के किसे attract होगा तो NA plus से attract होगा तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे sodium आंसर हो जाएगा I hope कि आपको यह समझ में आया होगा अब यहाँ पे देखते हैं next question the solubility of sodium sulfate is लगभग जितना भी sulfate का compound होगा उस वक्त solubility का exception केस आ जाता है ध्यान से सुनिए यहाँ पे sodium sulfate का solubility temperature बढ़ाने से temperature बढ़ाने से sodium sulfate का solubility decrease हो जाएगा जनरली ऐसा नहीं होता है सिर्फ sulfate compound का exception है नहीं तो जितना भी solid का solubility होगा solid का in liquids में solubility होगा वो temperature बढ़ाने से उसका solubility भी बढ़ेगा लेकिन sulfate वाले compound का exception है temperature बढ़ा देने से उसका solubility घट जाता है तो अब आप answer देखिए क्या होगा यहाँ पर decrease temperature यहाँ पर क्या है sodium sulfate का solubility decrease होगा with increased temperature second number answer होगा अब पोज करके सोचना है इसमें अब यहाँ पर next question पर चलते हैं solubility is a good separation technique for solubility जो है good separation technique actually मैं किसके लिए तो different different salts के लिए मालनेते a solubility का solubility और b solubility से ज्यादा है तो इसलिए इस solubility के basis पे आप separate कर सकते हैं a और b को next question पर चलते हैं the solubility of gases increases with the decreases of यहाद रख लिए गैसे का solubility बढ़ेगा तब जब टेंपरिचर घटेगा ध्यान से सुनिए टेंपरिचर और इसलिए में उल्टा difference होता है गैसे में है ना यहनी बढ़ेगा तो टेंपरिचर घटेगा अगर आप तेंपरिचर बढ़ाएंगे तो solubility घटेगा किसका तो गैसेज़ का अब यहां पे आशर क्या हो जाएगा यहां पर जब आपने क्या किया से लिए बढ़ाया तो टेंपरिचर क्या होगा घट जाएगा तो यहां पर आशर क्या होता डिपरीजेड आफ टेंपरिचर अब नेक्स करेशन पर चलते हैं solubility depends upon solubility किस किस बातों पे depend करता है temperature पे भी करता है actually मैं उस solution के solute पे भी करता है और तो और solvent पे भी करता है को solvent कितना है और कौन सा solvent है तो इसलिए answer हो जाएगा all of these next question पे चलते है solubility of a solid in liquids increases with the increases of मतलब यह बोला है कि मान लेता है कि इसमें water है पहले से यहनि liquid है water इसमें chini डाल रहे है सूगर डाल रहे है तो सूगर का solubility बढ़ेगा चलि में सूगर ज़ादा आप add कर सकते है यहींनि solubility उसका बढ़ेगा यहीं सुगर और ज़्यादा आइड कर सकते हैं कब जब इस water के temperature को बढ़ाएंगे यहीं temperature बढ़ाने से solid का liquid में solubility भी बढ़ेगा यह भी आपको धियान रखना है तो I hope कि आपको यह बहतर समझ में आया होगा last question देखते हैं the maximum amount of solute which can dissolve in a hundred gram of solvent at a room temperature is called solubility मैंने अब भी बताया कि वह maximum से maximum amount जो hundred gram of solvent में पूरी तरह से dissolve हो सकता है यही maximum amount of solute solubility कहलाएगा अब एक और question साहिए बच रहा है वह भी discuss कर लेते हैं साहिए last question है तो the solution which can hold no more solute is called किसी solution में आप और ज्यादा solute add नहीं कर सकते हैं यानि मन जैसे कि आपके hundred gram water में आप maximum dissolve होने के लिए जो है जो है भी अभी आपने देखा एने CL मातर maximum 36 ग्राम कर सकते थे लेकिन इससे ज्यादा आप नहीं डाल सकते हैं तो इसलिए यह ऐसा solution जो बनेगा वो saturated solution कहलाता है यानि जब और ज्यादा आप नहीं add कर सकते हैं मतलब maximum आपने add कर लिया solute को तो यह जो condition है solution का saturated solution का होता है I hope कि मैंने आपको बहतर समझाया अगर really में आपको समझ में आया है तो please मेरे वीडियो को support करें subscription बढ़ाने में और like भी करें और तो और comment भी करें कि आपको वीडियो कैसा लगता है thank you so much